Hello everyone and welcome to Testbook Super Coaching. सभी का स्वागत है टेस्ट बुक सुपर कोचिंग के ऊपर। और इस सेशन में हम बात करने वाले हैं UGC NET एग्जामिनेशन के बारे में, जो आपका नेक्स्ट होगा दिसंबर के अंदर जो होने वाला है, उसके साथ साथ सेट एग्जामिनेशन के बारे में जो कि दिसंबर में है एंड नवंबर में। तो दोनों एग्जामिनेशन के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि आपकी Strategy क्या होनी चाहिए दोनों एग्जामिनेशन को लेके, क्योंकि बहुत सारे स्टेट्स के अंदर सेम टाइम पे सेट एग्जामिनेशन भी आने वाला है और सेम ही टाइम पे आपका नेक्स्ट UGC NET दिसंबर 2024 भी होने वाला है। तो क्या अप्रोच होना चाहिए, क्या Strategy होनी चाहिए, ये इस चीज़ के बारे में हम डिस्कस करने वाले सेशन के अंदर। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा कौन-कौन से सेट एग्जामिनेशन अपकमिंग है, यानी कि जो नेक्स्ट मंथ से शुरू होने वाला है। तो सबसे पहले आएगा आपका जम्मू कश्मीर सेट। तो जम्मू कश्मीर सेट कब होने वाला है? 20 तारीख में होने वाला है। ओके, हर साल जम्मू कश्मीर के अंदर एग्जामिनेशन होता है जिसको जम्मू कश्मीर सेट के एग्जामिनेशन के नाम से जाना जाता है। तो ये 20 तारीख में होगा आपका, 20 अक्टूबर के अंदर। देन वेस्ट बंगाल सेट जो आपको होने वाला है वो होने वाला है 15 दिसंबर में। तो ये आपका एग्जामिनेशन जो है ऑलमोस्ट UGC NET दिसंबर के आसपास होने वाला है। तो दिसंबर में आपका डब्ल्यू बी सेट है, ठीक है। इसके नोटिफिकेशन जो है ऑलरेडी, अ, शुरू हो चुके हैं 1 अगस्त से, 31 अगस्त इसका लास्ट डेट है। तो ये जा चुका है आपका एप्लीकेशन फॉर्म, 15 दिसंबर इसका एग्जामिनेशन डेट है। फिर आपका आता है एमपी सेट। तो एमपी सेट कब होगा? ये भी आपका 15 में ही होने वाला है, एमपी के अंदर ही 2024 में Madhya Pradesh public service commission इस, इस एग्जामिनेशन को कंडक्ट कराएगा। फिर आपका आता है कर्नाटका सेट। कर्नाटका सेट होने वाला है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर में। ये एग्जामिनेशन भी आपका UGC NET के आसपास होगा। कर्नाटका एलिजिबिलिटी टेस्ट, वो ही एग्जामिनेशन जो आपका डिफरेंट डिफरेंट सेट्स के सेट एग्जामिनेशन अलग-अलग स्टेट के अंदर होते हैं। देन गुजरात सेट होने वाला है आपका 1 दिसंबर के अंदर। तो आप देख सकते हो कितने एग्जामिनेशन हैं, सेट एग्जामिनेशन है जो दिसंबर के आसपास होने वाले हैं। दिसंबर गुजरात सेट, आपका नवंबर हो जाता है आपका कर्नाटका सेट, देन उसके पहले आपका दिसंबर फिर एमपी सेट, फिर दिसंबर डब्ल्यूबी सेट, जम्मू कश्मीर सेट तो नेक्स्ट मंथ है। तो आप देख सकते हैं कितने सेट एग्जामिनेशन जो है नवंबर दिसंबर के अंदर होने वाला है। और अपकमिंग सेट एग्जामिनेशन की कैटेगरी के अंदर कौन-कौन से आ जाएंगे? महाराष्ट्र सेट ये 2025 के अंदर होगा, ये आपका यू सेट ये भी 2025 के अंदर होगा, Andhra Pradesh SET, Tamil Nadu SET, Chhattisgarh SET, HP SET, Rajasthan SET, Bihar SET जिसको बेट के नाम से ही बोलते हैं, झारखंड सेट। तो ये अपकमिंग सेट एग्जामिनेशन है जो आपके दिसंबर के बाद आएंगे। अब आपकी क्या Strategy होनी चाहिए दिसंबर को लेके भी, दिसंबर को लेके जहां पे आपका UGC NET भी मिलने वाला है। UGC NET का नोटिफिकेशन जो एक्सपेक्टेड है वो आप है आपका अक्टूबर में, अक्टूबर 15 से अक्टूबर 31 के बीच में आपका UGC NET दिसंबर 2024 का नोटिफिकेशन आ जाएगा, जिसकी एग्जामिनेशन डेट रफली मैं एस्टिमेट कर रहा हूं कि 15 दिसंबर से लेके 15 जनवरी तक हो सकती है। तो सेम टाइम पीरियड में आपका वेस्ट बंगाल का सेट होने वाला है, सेम ही टाइम पीरियड पर आपके अदर स्टेट्स के अंदर भी सेट होने वाले हैं। तो आपका अप्रोच क्या होना चाहिए इन दोनों एग्जामिनेशन को लेके? तो सबसे पहली चीज जो आपको पता होनी चाहिए दोनों सेट एग्जामिनेशन को लेके कि दोनों का एग्जामिनेशन पैटर्न सेम है। पेपर वन दोनों के अंदर आता है, पेपर टू दोनों के अंदर आता है। सेम वे में ही पेपर वन फिफ्टी क्वेश्चंस वहां पे होते हैं सेट एग्जामिनेशन में, चाहे सेट एग्जामिनेशन आपका वेस्ट बंगाल हो, आंध्र प्रदेश का हो, कोई से भी स्टेट का हो, सेम आपके यहाँ पे पेपर वन में फिफ्टी क्वेश्चंस, पेपर टू में हंड्रेड क्वेश्चंस एंड टोटल आपके थ्री हंड्रेड मार्क्स का होता है। यहाँ पे एक क्वेश्चन दो मार्क्स का, सेम सिमिलर वे में एक क्वेश्चन दो मार्क्स का, तो तीन सौ मार्क्स का टोटल एग्जामिनेशन होता है आपका सेट भी और UGC NET भी। देन अगर मैं सिलेबस की बात करता हूं, सेम आपका सिलेबस जो पेपर वन का UGC NET के अंदर होता है, सेम सिलेबस आपको सेट एग्जामिनेशन के अंदर भी देखने को मिलता है। Paper one and paper two similar word to word. In fact जो सेट एग्जामिनेशन है हमेशा वो यही बोलते हैं कि आप UGC NET का सिलेबस को रेफर कीजिए, तो सिलेबस भी आपका सेम हो गया। लेवल ऑफ एग्जामिनेशन, अगर आप UGC NET एग्जामिनेशन की preparation करते हैं तो set examination comparatively low level होता है। अगर आप UGC NET की preparation करेंगे तो सेट एग्जामिनेशन आपको लो लेवल देखने को मिलेगा। हाँ, कहीं कहीं पेपर टू का लेवल स्टेट स्पेसिफिक हो जाता है, वो एग्जामिनेशन थोड़ा डिफिकल्ट बना देते हैं। जैसे महाराष्ट्र का स्टेट स्पेसिफिक हो जाता है, वहां पे आ, मैं हिस्ट्री की अगर बात करता हूं तो मराठी हिस्ट्री, महाराष्ट्र महाराष्ट्र की हिस्ट्री स्पेसिफिक ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, इस वजह से थोड़ा सा लेवल वो हाई हो जाता है किसी किसी स्टेट का। लेकिन ज्यादातर जो सेट एग्जामिनेशन है उनका syllabus same, almost same, hundred percent same, syllabus same, examination pattern same और लेवल कंपेयर करें UGC NET से तो वो लो ही हमें देखने को मिलता है। अब इसमें आपका फायदा क्या है? आप अगर UGC NET एग्जामिनेशन और सेट एग्जामिनेशन दोनों देते हो तो आपका फायदा क्या है, या अगर आप UGC NET की preparation करते हो सेट के साथ साथ तो उसका फायदा क्या है? उसका फायदा यह है, देखो एक तो सिलेबस सेम है, एग्जामिनेशन पैटर्न सेम है, तो अगर आप नेट की preparation करते हो तो ऑटोमेटिकली होता क्या है कि अगर आपने बहुत अच्छे preparation किया तो सेट एग्जामिनेशन आप आसानी से क्रैक कर पाओगे। ऐसा बहुत सारे स्टूडेंट के साथ हुआ है कि वो शुरुआत करते हैं UGC NET एग्जामिनेशन की preparation की, लेकिन वो क्रैक पहले सेट कर लेते हैं UGC NET एग्जामिनेशन से पहले ही, क्योंकि उनको लो लेवल दिखता है वो, क्योंकि हाई लेवल preparation करते हो तो लो लेवल एग्जामिनेशन आपके बहुत अच्छे से क्लियर हो जाते हैं। तो ध्यान दीजिएगा इस चीज का। अब मैं बात करता हूं कि अगर आप इसमें डिफरेंस क्या है, अगर आप UGC NET exam examination qualify करते हो या सेट एग्जामिनेशन क्वालिफाई करते हो, डिफरेंस क्या है? UGC NET एग्जामिनेशन आपको एलिजिबल बनाता है असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए थ्रू आउट इंडिया। पीएचडी में एडमिशन ले सकते हैं आप throughout India. UGC NET examination का स्कोर कार्ड यूज करके, उसका सर्टिफिकेट यूज करके आप कहीं भी जॉब के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं ऑल ओवर इंडिया। लेकिन सेट एग्जामिनेशन में क्या होता है, सेट एग्जामिनेशन में होता है कि आप स्टेट स्पेसिफिक हो जाते हो, तो आपने वेस्ट बंगाल सेट अगर क्वालिफाई किया तो वेस्ट बंगाल के अंदर ही आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अप्लाई कर पाओगे, साथ ही साथ पीएचडी के लिए भी वेस्ट बंगाल के अंदर अप्लाई कर पाओगे और किसी स्टेट के अंदर नहीं कर पाओगे। तो ये फायदा होता है नेट क्वालिफाई करने का और ये फायदा होता है सेट का।
सेट स्टेट के अंदर एंड नेट पूरा all over India. So please make sure कि आप दोनों एग्जामिनेशन preparation कीजिए। इनफैक्ट जब सिलेबस सेम है, एग्जामिनेशन पैटर्न सेम है, तो आपको ये नहीं समझना चाहिए कि मैं अलग-अलग दो एग्जामिनेशन की preparation कर रहा हूं या कर रही हूं, क्योंकि एग्जामिनेशन एक ही है, सिलेबस एक ही, एग्जामिनेशन पैटर्न एक ही है। तो आपको करना क्या है, करना केवल ये है कि आप UGC NET examination की preparation कीजिए। ओके, UGC NET examination preparation आप टेस्टबुक सुपर कोचिंग के साथ करते हो तो आपको मिलता है पेपर वन एंड पेपर टू दोनों। उसके साथ साथ इसमें टेस्ट सीरीज भी होती है एग्जामिनेशन पैटर्न के ऊपर, और टेस्ट सीरीज के साथ previous year question भी फुली सॉल्व होते हैं, मॉक टेस्ट भी यहाँ पर आपको मिलता है। एंड एंड में जब आप एग्जामिनेशन, आपका एग्जामिनेशन होता है तो आपको पीएचडी मेंटरशिप भी यहाँ पे मिलती है। तो अगर आप UGC NET की preparation करोगे तो सेट एग्जामिनेशन चांसेस है, हाई चांसेस है कि आप बहुत ही आसानी से क्वालिफाई कर लोगे। ठीक है, उसके लिए आपको क्या करना है, UGC NET exam UGC NET exam की preparation करने के लिए इस नंबर पे कॉल कीजिए zero zero eight zero four five double eight double eight one two. साथ ही साथ जो आपका कमेंट सेक्शन है, यूट्यूब, यूट्यूब कमेंट सेक्शन है, वहां पे हमने फॉर्म लगा दिया, गूगल फॉर्म, आप उसको फिल कर दीजिए, हमारी टीम आपसे कनेक्ट कर लेगी, आपको गाइड कर देगी UGC NET examination को लेके भी, सेट एग्जामिनेशन को लेके भी। ठीक है, तो वेट मत कीजिए क्योंकि दिसंबर के अंदर आपके इतने सारे एग्जामिनेशन आने वाले हैं। आपका UGC NET examination तो होगा ही, उसके साथ साथ मल्टीपल सेट एग्जामिनेशन भी आपकी स्टेट्स के आने वाले हैं। तो preparation करना शुरू कर दीजिए क्योंकि आपका जो सपना है असिस्टेंट प्रोफेसर का, उसको साकार करने के लिए टेस्टबुक सुपर कोचिंग आपके साथ है। ठीक है, तो और अगर हिस्ट्री के स्टूडेंट है, अगर कोई हिस्ट्री का स्टूडेंट है तो प्लीज मेक श्योर ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, Ashwani Sir Testbook. यहाँ पे आपकी नई सीरीज शुरू हो रही है जो कि कंप्लीटली फ्री है ऐप के ऊपर, सात बजे होगी। इस वीक हम क्या कर रहे हैं, इस वीक हम मॉडर्न इंडिया कर रहे हैं, मॉडर्न इंडिया, और कहाँ पे होगी, ऐप के ऊपर सात बजे। तो मिलते हैं वहीं पे ही। Okay, thank you very much, bye bye.